mumbai से एक बड़ी खबर सामने आ रही है। mumbai के congress नेता संजय निरुपम के खिलाफ केस दर्ज किया गया है। आपको बता दें कि शनिवार को मलाड स्टेशन पर तोड़फोड़ की गई थी। संजय निरुपम पर आरोप है कि उन्होंने बिना इजाजत सभा की थी और उन्होंने फेरी वालों को भड़काया था, जिसके बाद फेरी वालों ने तोड़फोड़ कर एमएनएस कार्यकर्ता की पिटाई की थी। उल्लेखनीय है कि एमएनएस कार्यकर्ताओं की पिटाई के मामले में सात hawkers के खिलाफ ipc की धारा तीन सौ सात यानी हत्या की कोशिश का मामला दर्ज किया गया है। कल मलाड में फेरी वालों ने एमएनएस कार्यकर्ताओं की पिटाई की थी। एमएनएस प्रमुख raj thakrey आज घायल कार्यकर्ताओं से मिलने भी जाएंगे। पूरा विवाद congress नेता निरुपम ने एक बयान के साथ शुरू किया। दरअसल संजय निरुपम कल दोपहर करीब एक बजे अपने पूरे दल बल के साथ mumbai में फेरी वालों से मिलने पहुंचे। इस दौरान वो कई बार एमएनएस और बीजेपी को ललकारते नजर आए। संजय निरुपम की सभा खत्म होते ही एमएनएस कार्यकर्ता एक बार फिर से मलाड स्टेशन पर फेरी वालों के बीच पहुंचे। इस बार उनका दांव उल्टा पड़ गया। फेरी वालों ने एमएनएस कार्यकर्ताओं की बीच बाजार में जोरदार पिटाई कर दी। खबरों को जानने के लिए जुड़े रहिए S P N nine news के साथ। S P N nine news room की रिपोर्ट।